हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज से हम लोग शुरू करेंगे हिस्ट्री की क्लासेज। और हिस्ट्री की क्लासेज को शुरू करने से पहले सबसे पहले कुछ इम्पोर्टेंट बातों की हम लोग चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इतिहास क्या है। काफ़ी हम लोग ब्रीफली इसका एनालिसिस करने का प्रयास करेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे चार इम्पोर्टेंट एक तरीके से आप पिलर के रूप में कह सकते हैं कि हिस्ट्री के जो चार पिलर, इन्हीं पिलरों पे पूरा का पूरा हिस्ट्री टिका हुआ है, तो इसमें कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है यहाँ पे इतिहास पढ़ना क्यों ज़रूरी है। इन सारे चीज़ों को हम लोग बारी बारी से आज हम लोग देखने वाले हैं। तो क्लास को यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें यहाँ पे इतिहास क्या है, तो देखिए इतिहास के डिफिनीशन को लेके इतिहासकारों में बहुत अधिक, ठीक है, मतभेदता की स्थिति यहाँ पे हमेशा मौजूद रही है। इसीलिए अगर हम लोग इतिहास की बात करें तो देखिए किसी भी देश के विकास को जानने के लिए, डेवलपमेंट को जानने के लिए उसके इतिहास को जानना बहुत ही ज़रूरी है। इतिहास क्या है, इतिहास की क्या परिभाषा है, इस संबंध में अगर देखा जाए तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से अपनी बात को रखा है। इस कारण इतिहास की कोई भी सर्वमान्य परिभाषा निश्चित नहीं की जा सकी है। इतिहास मनुष्य और समस्त मानव जाति द्वारा की गई उन्नति का विवरण जानने के लिए एक मील का पत्थर का काम करता है, जैसे कि ठीक है, एक मील के पत्थर के भांति कार्य करता है। समाज के उज्जवल भविष्य के लिए हमें अतीत का इतिहास जानना बहुत ही ज़रूरी है। अतीत का अध्ययन कर हम न केवल अपनी बहुमूल्य विरासत के बारे में जान सकते हैं, अपितु उन कुप्रथाओं के बारे में भी हम लोग ज्ञान प्राप्त कर लेंगे जो देश की प्रगति में कहीं न कहीं मुख्य बाधक के रूप में यहाँ पे हमेशा से मौजूद रही है। और वर्तमान में भी बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं जो देश की प्रगति के विकास में पूरी तरीके से एक बाधा के रूप में सामने आती हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे कोई एग्जैक्ट जो डिफिनीशन यहाँ पे सामने नहीं आता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे इतिहासकारों के द्वारा कुछ डिफिनीशनों को लेके यहाँ पे एक मत बनी हुई है, जिसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। आप देख सकते हैं इतिहास शब्द की व्युत्पत्ति, इसका मतलब है कि उत्पत्ति जो हुआ है संस्कृत भाषा के तीन शब्द इति, ठीक है, इति का मतलब ऐसा ही, हा का मतलब निश्चित रूप से, एवं आस, इसका मतलब होता है मिलकर। अगर इसको पूरा का पूरा अगर हम लोग इसको, ठीक है, सिंक्रोनाइज कर दें, इसको कंपाइल कर दें पूरा, तो ऐसा ही निश्चित रूप से था, अर्थात जो घटनाएं अतीत काल में निश्चित रूप से घटी है वही इतिहास है।
और इतिहासकार का यही कार्य है, जो भी यहाँ पे हिस्ट्रियोग्राफी जो लोग हैं वह अतीत यानी इतिहास की घटनाओं को इस ढंग से पाठक के सामने रखें, जो भी स्टूडेंट हैं, ठीक है, या फिर जो भी हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं, कि उन्हें आसानी से ये लोग समझ सकें। और इनके द्वारा बखूबी अपने रोल को प्ले किया भी गया है। यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस को आधुनिक इतिहास का जनक माना जाता है। उसने इतिहास के लिए प्रथम बार हिस्ट्री शब्द का प्रयोग किया हुआ था। हिस्ट्री का मतलब ही यहाँ पे अगर, ठीक है, हिस को हिस को हटा दीजिए, ठीक है, एच आई हटा दीजिए, तो देखिए पूरी तरीके से स्टोरी यहाँ पे सामने आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे इतिहास की विभिन्न परिभाषा। अब परिभाषा को लेके जैसा कि शुरू में मैंने आप लोगों से शेयर किया हुआ था कि बहुत अधिक एकमतता की स्थिति यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो जब बहुत अधिक एकमतता नहीं है तो अलग-अलग डिफिनीशन के माध्यम से हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे। जैसे कि यहाँ पे कुल मिला के सात अलग-अलग क्षेत्रों में इसका डिफिनीशन दिया गया है। इतिहास एक कहानी के रूप में, सामाजिक विज्ञान के रूप में, विज्ञान के रूप में, ज्ञान पर आधारित के रूप में, इसके बाद यहाँ पे विचारधारा के रूप में, समसामयिक के रूप में, CURRENT AFFAIR के रूप में एवं अतीत एवं वर्तमान के बीच। अब हम देखने का यहाँ पे प्रयास करेंगे कि सूटेबल डिफिनीशन यहाँ पे कौन हो सकता है। तो चलिए बारी बारी से हम लोग देखते हैं। सबसे पहले अगर बात करें हम लोग यहाँ पे, इतिहास एक कहानी है। देखिए बिल्कुल सिंपल है, इतिहास एक कहानी होए को लेके कुछ विद्वानों ने इतिहास को मात्र एक कहानी कहा। इसमें जिसे कि कुछ प्रमुख नाम है, नाम को आप ध्यान देते चल चलिएगा। जी जे रेनियर के द्वारा, जी जे रेनियर, इनके द्वारा का क्या कहा गया कि हिस्ट्री को एक स्टोरी के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। और उसने हिस्ट्री के शब्द को अर्थात जैसे कि हिस्ट्री यहाँ पे लिखा जा रहा है तो एच आई को उन्होंने रिमूव कर दिया और उसके बाद यहाँ पे पूरी तरीके से स्टोरी के रूप में, ठीक है, इसको उनके द्वारा प्रतिपादित किया गया। इनके अनुसार इतिहास सभ्य समाज में रहने वाले मनुष्य के कार्यों एवं उपलब्धियों का पूरी तरीके से उल्लेख होता है। और यहाँ पे जब बात की जा रही है सभ्य समाज की, सभ्य समाज की, तो सभ्य समाज का मतलब सभ्य अपने आप में एक कंप्लीट शब्द है। तो सभ्य समाज से अभिप्राय है कि संगठित तथा समाज तथा राज्य, ये नहीं कि जंगल में जीवन व्यतीत करने वाले असंगठित मनुष्य का इतिहास नहीं। संगठित समाज में प्रत्येक व्यक्ति अपने ढंग से यहाँ पे कार्य कर रहा होता है। और प्रत्येक व्यक्ति का अपना इतिहास होता है, किंतु उसका उल्लेख कर पाना इतना आसान नहीं होता है, संभव नहीं हो पाता है। और समाज का नेतृत्व इस तरीके से अगर देखा जाए तो कुछ लोगों के हाथ में, कुछ लोगों के हाथ में यहाँ पे पूरी तरीके से सामने आ जाता है और इनके द्वारा ही उनके कार्यों का उल्लेख किया जाता है, जो कि इनकी लिमिटेशन को दर्शाता है। नेक्स्ट यहाँ पे इतिहासकार एक कहानी के रूप में दूसरा जो इन्होंने बात बताया, एक और यहाँ पे इतिहासकार है जिनका नाम है हेनरी पीरेड। पीरेड, ध्यान रखिएगा, हेनरी पीरेड। इनके अनुसार इतिहास समाज में रहने वाले मनुष्य के कार्यों और उपलब्धियों का पूरी तरीके से उल्लेख किया जा रहा है। इसमें दो इन्होंने चीज़ जोड़ दिया, कार्य और उपलब्धि को लेके इनके द्वारा बात की जा रही है। यह परिभाषा भी अगर देखा जाए तो पूरी तरीके से यहाँ पे सही साबित नहीं होता है, क्योंकि समाज में देखिए रहने वाले जो भी मनुष्य हैं, मनुष्यों का इतिहास का पूरी तरीके से जिक्र नहीं होता है। इतिहास केवल समाज का नेतृत्व करने वाले व्यक्तियों के कार्यों और उपलब्धियों का वर्णन इतिहास में करता है। अतः इतिहास को सभी व्यक्तियों के कार्यों और उपलब्धियों की कहानी पूरी तरीके से यहाँ पे स्वीकार नहीं किया जा सकता है। तो कुल मिला के इनका भी बहुत हद तक, ठीक है, इनकी बातों के लिमिटेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब चलिए आगे हम लोग चलते हैं। दूसरा, इतिहास एक सामाजिक विज्ञान है। चलिए देखते हैं। इसमें बात की जा रही है कि कुछ इतिहासकारों ने इतिहास को एक सामाजिक विज्ञान के रूप में बताया। इतिहास को एक सामाजिक विज्ञान मानने वाले, जैसे कि इसमें कुछ इतिहासकार है, यार्क पावेल, ज़्यादा नाम जानना इम्पोर्टेंट नहीं, बस सुनते चलिए। यार्क पावेल है, उसके बाद से फर्थ जैसे इतिहासकारों के द्वारा क्या बोला गया, तो इन्होंने बताया कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि मनुष्य भौगोलिक परिस्थितियों में कार्य करता है और विचार भी करता है, और भौगोलिक परिस्थितियों को बार-बार इनके द्वारा जिक्र किया जा रहा है। की पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, भौगोलिक परिस्थितियाँ। अब इसी भौगोलिक परिस्थितियों को ध्यान में रख, रखते हुए इनके द्वारा यही बताने की कोशिश की जा रही है कि मनुष्य के कार्य की क्षमता को पूरी तरीके से प्रभावित करती है। इतिहास को ठीक ही सामाजिक विज्ञान का उद्गम स्थल माना जाता है। इससे अभिप्राय यह है कि इतिहास में जो भी यहाँ पे सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, कल्चरल, जो भी ये सारी चीज़ें हो रही है, इसी का विकास करना आवश्यक है। और ये सारा विकास कहीं न कहीं किसी भौगोलिक परिस्थिति में ही शुरू किया जा रहा है। लेकिन ये भी सारी बातें पूरी तरीके से सही प्रतीत नहीं हो पा रही है। नेक्स्ट है यहाँ पे इतिहास एक विज्ञान है। इतिहास एक विज्ञान है। अठारह सौ उनसठ ईस्वी में काफ़ी इम्पोर्टेंट नाम है, जिनका नाम जनरली आप लोगों ने सुना होगा, चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन इनके द्वारा अपने प्रसिद्ध पुस्तक on the on the origin of species, species का मतलब होता है जीव जंतु, on the origin of species में इतिहास के अध्ययन को वैज्ञानिक आधार पर प्रदान किया और उसे अन्य विज्ञानों के साथ संबंध किया। डार्विन के पश्चात एक प्रोफेसर और आएंगे जिनका नाम है जे बी ब्यूरो। जे बी ब्यूरो ने इतिहास को अन्य प्रभाव से मुक्त करके उसके अध्ययन के क्षेत्र को विस्तृत किया। उनके अनुसार इतिहास विज्ञान की श्रेणी में आता है। इनके द्वारा भी यह कंसीडर किया गया कि इतिहास विज्ञान की श्रेणी में आता है और वह लिखते हैं कि इतिहास साहित्य की एक शाखा भर नहीं है, वह एक विज्ञान है, ना उससे कम और अधिक। बिल्कुल ये बार बार इस बात को तर्क दे रहे हैं, लेकिन इनकी भी विज्ञान वाली बातों की आलोचना की गई, कुछ इस इसमें कमियां निकाली गई। वो क्या था? तो कहा गया इसमें कि इतिहास को विज्ञान न मानने वाले कहते हैं कि इतिहास के निर्णय निश्चित नहीं होते, जबकि विज्ञान निश्चित होते हैं, अतः इतिहास कभी ज्ञान यहाँ पे हो ही नहीं सकता है। इनकी भी आलोचना कर दी गई। चौथा है यहाँ पे इतिहास ज्ञान पर आधारित है। इतिहास ज्ञान की एक शाखा है। ज्ञान के बलबूते ही मनुष्य आज यह सभी प्राणियों में अगर देखा जाए तो देखिए पूरे विश्व में इतने प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, लेकिन इसमें जो मनुष्य है एक स्पेशल कैटेगरी के रूप में यहाँ पे पूरी तरीके से इसको शामिल किया गया है। इस प्रकार हम लोग देखें यहाँ पे तो बिल्कुल ज्ञान का जो फोकस दे रहा है, ज्ञान पे जो फोकस दिया जा रहा है कि ज्ञान के बलबूते पर मनुष्य आज यह सभी प्राणियों में महान माना जाता है। द ग्रेट, द ग्रेट. और ज्ञान का अर्थ है जानकारी। ऐतिहासिक ज्ञान एक चिंतन की प्रक्रिया है और ऐतिहासिक ज्ञान को ही इतिहासवाद कहा जाता है, इतिहासकार कहा जाता है। और यह ज्ञान शिक्षा पर आधारित होती है, अतः इसे काल्पनिक नहीं माना जा सकता है। काल्पनिक इसे नहीं माना जा सकता है। एग्जाम्पल के रूप में अगर यहाँ पे ढेरों सारे एग्जाम्पल इनके द्वारा गिनाने का प्रयास किया, जैसे कि नौ पाषाण काल में, नौ पाषाण काल में हम लोग देखेंगे बारी बारी से कि उनके द्वारा अग्नि और पहिए के आविष्कार ने मानव जीवन में जो क्रांतिकारी परिवर्तन किए उनके बारे में यहाँ पे जानकारी हो गई। नौ पाषाण काल में ध्यान रखिएगा, नौ पाषाण काल में अग्नि आ गया, पहिया आ गया, कृषि आ गया, बहुत बड़ा क्रांतिकारी चेंज हुआ। उसी तरीके से अगर हड़प्पा काल में देखें तो हमें हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन से हमें योजनाबद्ध ढंग से नगर सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है यहाँ पे कि नगरों के निर्माण का ज्ञान प्राप्त हुआ। वेद को देखें, वेद वेदास, तो इसके अध्ययन से हमें जीवन के उद्देश्य के बारे में आयुर्वेद और संगीत कला की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई। आगे चल के यही प्रक्रिया बताते चल रहे हैं कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र से हमें राजनीति के आदेशों के बारे में पता चला। अशोक की कलिंग लड़ाई से हमें पता चला कि युद्ध केवल विनाश लाता है, युद्ध हम किसी के दिल को, ठीक है, जीत नहीं सकते हैं युद्ध के माध्यम से। बुद्ध की बात करते हैं, बुद्ध सुनते चलिए आप लोग कि महात्मा बुद्ध के जीवन से ज्ञात हुआ कि संसार दुखों का घर है। आगे चल के मध्यकालीन भारत तक आते आते अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर महान की असफलता को देखकर विश्व विजय की योजना का पूरी तरीके से परित्याग कर दिया। अकबर ने दिल्ली के सुल्तानों को असफलता को देखते हुए राजपूतों से मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करने का प्रयास किया और उसमें सफल भी हुआ। और तो और अगर हम लोग थोड़ा विश्व इतिहास की बात करें तो आज कोई ऐसा देश नहीं है जो हिटलर तथा मुसोलिनी का अनुकरण करना चाहता है। अब यहाँ पे देश का मतलब उस देश के लोगों से है, ना कि कुछ सिलेक्टेड पार्टियों से है। उसी तरह दूसरे विश्व युद्ध के दौरान परमाणु अस्त्रों ने जो विनाश फैलाया उसे देखते हुए आज कोई भी राष्ट्र इनके प्रयोग की कल्पना भी नहीं कर सकता है। तो कुल मिला के यहाँ पे बताने का क्या प्रयास किया जा रहा है कि इतिहास पूरी तरीके से यह ज्ञान पर आधारित है, ज्ञान पर आधारित है और इतिहास विज्ञान की शाखा है। इतिहास हमें बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी देती ही देती है। पांचवा नंबर पे है यहाँ पे संपूर्ण इतिहास विचारधारा का पूरी तरीके से इतिहास होता है। इस, इसको प्रतिपादित करने वाले कुछ प्रमुख विद्वान हैं यहाँ पे, जैसे आर जी कलिंगवुड, कलिंगवुड इनके द्वारा क्या किया गया, तो इन्होंने अपने सर्वाधिक प्रसिद्ध वाक्यांश में कहा कि संपूर्ण इतिहास विचारधारा का इतिहास होता है। और आगे चल के प्रसिद्ध लेखक एक और आएगा रेनियर। रेनियर काफ़ी फेमस नाम है, ध्यान रखिएगा। रेनियर के अनुसार इतिहास सभ्य समाज में रहने वाले मनुष्यों के अनुभव की कहानी है। क्या इतिहास विचार ही इतिहास होता है? यह अवधारणा विद्वानों के बीच विवादास्पद का विषय बना हुआ है। तो सब हम लोग देखते चल रहे हैं। उसी तरीके से यहाँ पे सिक्स नंबर पे संपूर्ण इतिहास समसायिक होता है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसमें बताने की कोशिश किया गया है। इसमें प्रसिद्ध इटालियन जो दार्शनिक है, ध्यान रखिएगा इटालियन दार्शनिक है, इसमें इसने बताया कि प्रत्येक वर्तमान इतिहासकार अतीत का अपनी दृष्टि से अवलोकन करता है। अर्थात वर्तमान में जो भी घटनाएं हो रही है, वर्तमान की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए वो अतीत का अध्ययन का करने का यहाँ पे प्रयास करता है और इस दृष्टि से वह अतीत को उस रूप में नहीं देखता जिस रूप में अतीत था, क्या पता था उसमें क्या था। वह वर्तमान की समस्याओं के प्रकाश में पूरी तरीके से अतीत को देखने का प्रयास करता है। वास्तव में इतिहासकार का मुख्य कार्य विवरण देना नहीं अपितु मूल्यांकन करना है। यदि वह मूल्यांकन ना करे, इवेल्युएशन ना करे, तो उसे कैसे पता चलेगा कि क्या लिखना है। इतिहास की विषय वस्तु वर्तमान समय और वर्तमान जीवन से संबंधित है, इसीलिए इतिहास सदैव समसायिक होता है। जब ये सारे बातें बोला गया तो अधिकतर विद्वानों के द्वारा इसको बहुत हद तक सही माना गया और यही वास्तव में देखा जाए तो इतिहास का डिफिनीशन होता है। जैसे कि मैं बार बार आप लोगों से चर्चा भी करता हूँ कि वर्तमान को ध्यान में रखते हुए अतीत का अध्ययन करना ही इतिहास कहलाता है। सिक्स नंबर है यहाँ पे, इतिहास अतीत एवं वर्तमान के बीच बिल्कुल एक सेतु का काम करता है। जैसे कि एडम ब्रिज है भारत और श्रीलंका के बीच जो बना हुआ है, जो भी माइथ से वहाँ पे, लेकिन कहीं ना कहीं वो जोड़ने का कार्य कर रहा है। बिल्कुल उसी तरीके से कि जैसे मनुष्य चिंतनशील प्राणी है, पशु पक्षी को भविष्य की चिंता बिल्कुल नहीं होती है। पशु है यहाँ पे, पक्षी है, ठीक है, फ्यूचर क्या होगा इनका, ठीक है, इन्हें भी खुद पता नहीं होता है। लेकिन मनुष्यों के साथ ऐसा नहीं है, मनुष्यों के साथ बिल्कुल ही ऐसा नहीं है। मनुष्य जो कुछ सोचता है या करता है उसके पीछे भावी पीढ़ी की सुखद भविष्य की कल्पना काम करती है। इसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय ऋषियों के द्वारा देखिए वेद, ठीक है, महाकाव्य, बहुत सारे ऐसे धार्मिक ग्रंथ लिखा गया जो स्वयं के सुखों के लिए नहीं अपितु भावी सुखों के लिए कि आने वाले समय में इसका बेहतरीन यूज किया जाएगा, जो पीढ़ी आएगी वो बेहतरीन यूज करेगी। उसी तरीके से देखिए और भी मॉडर्न काल में जैसे कि भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू आदि ने स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान इन योजनाओं को, ठीक है, पूरी तरीके से झेला और उनका उद्देश्य भावी पीढ़ी का भविष्य तथा भारत के लिए स्वतंत्रता प्राप्त करना था। इसीलिए उनके द्वारा भी कई सारे बुकों का, ठीक है, अवलोकन किया गया, उनके द्वारा लिखा भी गया। इसीलिए कहा जा रहा है यहाँ पे कि जो इतिहास है अतीत और वर्तमान के मध्य एक सेतु का कार्य करता है, जिससे कि लोग हमेशा सीखते रहे, सीखते रहें और उसकी वैल्यू को पता करते रहें। अब आइए बात करते हैं यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़, इतिहास के चार महत्वपूर्ण अंग कौन-कौन हैं। इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल सिंपल है। पहला है इवेंट, काल अथवा समय, उसके बाद व्यक्ति है, उसके बाद स्थल स्थान है। चलिए बारी बारी से हम लोग इसे देखने का प्रयास करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम लोग किसी भी इवेंट की, तो इतिहास का प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण अंग है कि यह क्या। जैसे ही बात आता है व्हाट की, अर्थात क्या की, तो पूरी तरीके से यह जवाब देता है। इतिहास में घटना का महत्वपूर्ण स्थान है। इतिहास में वह क्या घटना है जिसका जिक्र किया जा रहा है, यह घटना कैसे घटी, यह घटना क्यों घटी, तो क्या, क्यों और कैसे, यह पूरा का पूरा यहाँ पे इसी इतिहास के चार पिलर में हम लोग ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें क्या में, तो इतिहास का यह अंग घटना इसी सवाल का जवाब देता है कि इतिहास में घटनाओं का होना आवश्यक है। सामान्यतः उन्हीं घटनाओं को इतिहास में स्थान मिलता है जिनका कोई ऐतिहासिक महत्व होता है। इसीलिए इतिहास देखिए हमेशा ऐसा माना जाता है कि जीतने वालों के द्वारा ही लिखा जाता है। अब इतिहास में जो भी इम्पोर्टेंट लोग हैं, जो भी इम्पोर्टेंट शासक हैं, वे अपनी इतिहास को लिखवाते हैं, करते हैं। जैसे कि भारत में कलिंग युद्ध की घटना, पानीपत की लड़ाई हो गया, प्लासी का युद्ध, अठारह सौ सत्तावन का क्रांति, ये सब जो भी हैं सारी की सारी इम्पोर्टेंट घटनाएं हैं जो बहुत अधिक परिवर्तन को इंडिकेट कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं हम लोग काल अथवा समय की। इतिहास का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण अंग के रूप में ये सामने आता है। ये बताता है कब, कब, वेन की यहाँ पे बात की जा रही है। जब कोई आपस में किसी विषय या घटना पर बात करते हैं तो निश्चित रूप से यह जिज्ञासा उठती है, तुरंत मेरे, ठीक है, हमारे मन में आती है कि ये घटनाएं कब हुई है। इतिहास का यह अंग समय इसी जिज्ञासा का पूरी तरीके से समाधान करता है और इसके लिए इतिहास का तिथि परख, ध्यान रखिएगा, डेट अथवा क्रमानुसार होना बहुत आवश्यक है और ये क्रमानुसार आप लोग अपने स्टडी में भी लाइए, सिलेबस आसान हो जाएगा। इसीलिए इसके लिए कहा जा रहा है कि तिथि परख या क्रमबद्ध अगर नहीं होता है तो वह लगता है कि बहुत अधिक भ्रामक है, सही लगता नहीं है। अतः काल अथवा समय इतिहास का महत्वपूर्ण हिस्सा है और इतिहास के लेखन एवं पठन पाठन में विश्वसनीयता के लिए विश्वसनीयता के लिए समय निर्धारण आवश्यक करता है। तीसरे नंबर पे है यहाँ पे व्यक्ति, पर्सन की बात की जा रही है। व्यक्ति इतिहास का तीसरा सबसे महत्वपूर्ण अंग है। यहाँ पे इंडिकेट करता है कौन को बताता है, ध्यान से देखते चलिए, कौन को। जब इतिहास में किसी घटना विशेष का जिक्र होता है तो समय के साथ साथ यह जिज्ञासा मन में हमारी उठती ही है यहाँ पे कि ये घटना किस व्यक्ति से संबंधित है, यानी इतिहास की उस घटना का पात्र कौन है, हीरो कौन है। इतिहास का यह अंग व्यक्ति इसी जिज्ञासा का समाधान करता है कि इतिहास में व्यक्ति अथवा पात्र का वर्णन बहुत ही आवश्यक है। सामान्यतः उन्हीं व्यक्तियों को इतिहास का पात्र माना जाता है जो कोई महत्वपूर्ण अथवा ऐतिहासिक कार्य करता है, जैसे कि सिकंदर हो गया, सिकंदर, ठीक है, सम्राट अशोक, भगत सिंह, महात्मा गांधी, बहुत सारे उस समय लोग भी होंगे, लेकिन उनका हमें नाम पता नहीं है क्योंकि व्यक्ति विशेष की प्रमुखता सबसे इम्पोर्टेंट होती है। चौथे नंबर पे यहाँ पे स्थल स्थान, ये बताता है यहाँ पे कहाँ। जैसे ही तीन घटनाएं आकर सामने यहाँ पे आ गई तो चौथे हमारे मन में आना चाहिए ये घटनाएं कहाँ हुई। यह स्वाभाविक है, जब हमें कब और कौन का जवाब मिल जाता है तो यह जिज्ञासा उठती है कि यह घटना कहाँ की है अथवा यह इतिहास कहाँ का है। इतिहास का स्थल इसी बात को यहाँ पे जवाब देता है और इतिहास के लिए यह आवश्यक है कि उसमें स्थल दर्शाया गया हो। यदि ऐसा नहीं होता है तो उसमें भ्रम की स्थिति बनी रहती है। इसमें कहाँ का जिक्र किया गया है। सामान्यतः इतिहास में उन्हीं स्थलों को जगह मिल पाती है जिनका ऐतिहासिक महत्व होता है, जैसे कि पाटलिपुत्र बार बार नाम जिक्र होता है, कन्नौज, प्लासी, कलिंग, ऐसे चीज़ों को हम लोग ठीक है भूल नहीं सकते हैं। इतिहास बार बार हमें मेमोराइज कराते रहता है। अब यहाँ पे लास्ट पहलू है, यहाँ पे इतिहास पढ़ना क्यों ज़रूरी है। तो अभी अगर आप स्टूडेंट हैं तो एक लाइन में अगर कहा जाए कि अभी ज़रूरी है, ठीक है, अगर आप जॉब चाहते हैं तो एग्ज़ाम क्रैक करना चाहते हैं तो इतिहास पढ़ना ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इसकी प्रासंगिकता इतनी ही तक सीमित नहीं है, क्योंकि उसके बाद भी और भी बहुत सारी दुनिया है जो जॉब करते हैं उनको भी बहुत अधिक इतिहास जिनको भी जानने की इच्छा होती है उन्हें भी स्टडी करना होता है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम तक सीमित है।
बहुत सारी चीज़ इतिहास की एक एक कड़ी हमको आने वाले समय के बारे में बेहतरीन तरीके से सीख देती है। अब देख सकते हैं आप, इसको मैंने काफ़ी 10-11 डायमेंशन में बांटा हुआ है। इसको हम लोग बारी बारी से देखेंगे। प्राचीन संस्कृतियों की जानकारी, मानव प्रजातियों का संगम, विभिन्न भाषाओं और लिपियों के साथ संबंध, विभिन्न धर्मों की जन्मभूमि, लोकतंत्रीय संस्थाएं, कला और वास्तुकला, उसी तरीके से साहित्य का विकास हो गया, विज्ञान का विकास, विभिन्न धर्मों की जन्मभूमि, लोकतंत्रीय संस्थाएं, कला और वास्तुकला। आइए एक एक करके इसे हम लोग कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग प्राचीन संस्कृतियों की जानकारी के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन से हमें यह जानकारी मिलती है कि भारत में प्राचीन संस्कृतियों की उत्पत्ति प्लस विकास के बारे में पूरी तरीके से यहाँ पे जानकारी मिलती है। जैसे कि पाषाणकालीन भारतीय मानव को किन समस्याओं से जूझना पड़ा और उन पर उनके द्वारा कैसे विजय प्राप्त की, आदि मानव के द्वारा जानने की कोशिश करेंगे। कैसे उन्होंने खानाबदोशी जीवन को छोड़कर अस्थायी जीवन कैसे शुरू किया, उन्होंने कृषि का आरंभ कैसे किया, वह कौन-कौन सी फसलें पैदा, पैदा करते थे, उन्होंने पशुपालन द्वारा कौन-कौन से लाभ प्राप्त किए, उनके औजार कैसे थे, किन चीज़ों से बने होते थे, कैसे वस्त्र पहना करते थे, कहाँ रहते थे, उनके धार्मिक विश्वास क्या था, वह कला में क्या दिलचस्पी रखते थे, अग्नि तथा पहियों के आविष्कारों ने उनके जीवन में कौन सा क्रांतिकारी परिवर्तन किया, उन्होंने धातु का प्रयोग कब किया, मानव किस प्रकार प्रगति के रास्ते पे धीरे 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 आगे बढ़ा, मनुष्य किस प्रकार धीरे धीरे विशाल राज्यों की स्थापना की। प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन से पता चलता है कि विभिन्न सभ्यता जैसे कि हड़प्पा सभ्यता, आर्य आए, वैदिक काल आया, मौर्य वंश, गुप्त वंश, ठीक है, ऐसे बहुत सारे जो वंशावलियाँ होती हैं, इन सब के बारे में हमें इनकी संस्कृतियों के बारे में पता चलता है। दूसरी अगर बात करें यहाँ पे हम लोग मानव प्रजातियों का संगम, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। प्राचीन भारत का इतिहास एक अन्य दृष्टि से भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे अनेक, ठीक है, समय के साथ अनेक प्रजातियों का भारत में आगमन हुआ, जैसे कि आर्य आए, आर्य, उसके बाद यहाँ पे यूनानी आए, ठीक है, यू मैं इंडिकेट कर रहा हूँ, ईरानी आए, कुषाण आए, शक आए, हूण आए, अरब आए, तुर्की वाली आया, ठीक है। अब बहुत सारे जो लोग यहाँ पे आ रहे हैं, तो धीरे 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 देखिए पूरे विश्व से अलग अलग क्षेत्रों से आ रहे हैं। तो यहाँ पे प्रजातियों का पूरी तरीके से संगम हो रहा है और इनकी खासियत यही है, भारत की डाइवर्सिटी को इन्होंने बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। हर प्रजाति की भारतीय शिल्प कला जैसी वस्तुओं से, ठीक है, उनका परिचित होना, उन्होंने हमें बहुत सारी चीज़ें, ठीक है, हमसे शेयर किया, वास्तुकला और साहित्य के विकास में अपना योगदान दिया। उन्होंने यहाँ की स्त्रियों से शादी भी किया। धीरे धीरे वे लोग यहाँ के समाज में ही घुल गए, अतः उनकी पहचान समाप्त भी हो गई। आगे हम लोग देखेंगे जैसे मौर्योत्तर काल के बाद से गुप्त गुप्तोत्तर काल आएगा, धीरे धीरे उनका कन्वर्जन एक तरीके से पूरी तरीके से भारतीय ही होके वे रह जाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे विभिन्न भाषाओं और लिपियों के साथ संबंध, इसका क्या संबंध है? चलिए, तो आधुनिक भारत में, ठीक है, भारत में जो भी विभिन्न भाषाएं एवं लिपियों प्रचलित है उनका संबंध प्रत्यक्ष रूप से अगर देखा जाए तो प्राचीन काल में प्रचलित भाषाओं और लिपियों से है। जैसे कि उस समय जो भी था, ठीक है, जैसे कि मान के चलिए कि उस समय अधिकतर जो भाषा थी पाली थी, ठीक है, पाली के साथ प्राकृत भाषा थी, संस्कृत भाषा थी। लेकिन अगर वर्तमान में अगर देखा जाए तो इन्हीं सारी भाषाओं का कहीं ना कहीं रूपांतरण हो गया है, क्षेत्रीय भाषाएं आ गई है। कहने का सेंस क्या है यहाँ पे कि आधुनिक लिपियों का जो भी विकास हुआ है, जो भी इसका डेवलपमेंट हुआ है, प्राचीन काल में जो भी लिपियां प्रचलित हुई, आधुनिक लिपि अगर देखा जाए तो अचानक नहीं आ गया, इसके पीछे प्राचीन लिपि का काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल रहा ही रहा है। आज इसीलिए देश को भाषा की दृष्टि से एक सूत्र में बांधने के जो प्रयास किए जा रहे हैं, उसकी प्रेरणा भी हमें प्राचीन काल के भारतीय इतिहास से प्राप्त हुई है। जैसे कि मौर्य काल में प्राकृत भाषा, गुप्त काल तक आते आते संस्कृत भाषा ने पूरे भारत को एक सूत्र में बांटने का प्रयास किया। चौथे नंबर पे यहाँ पे विभिन्न धर्मों की जन्मभूमि। एकदम ध्यान से देखते चलिए, कहीं से कोई समस्या नहीं आएगी। कहा जा रहा है कि भारत में देखिए अभी कितने सारे धर्म आ गए हैं, यहाँ पे काउंटिंग नहीं है, ठीक है, बहुत सारे धर्मों के, जैसे कि यहाँ पे हिंदू हो गया, हिंदू, बौद्ध, जैन, क्रिश्चियनिटी, मुस्लिम, पारसी, ठीक है, सिख, ऐसे बहुत सारे धर्मों की भारत में पूरी तरीके से लाइन लगा हुआ है। लेकिन एक खासियत है, हमेशा से खासियत रही है कि इन सभी धर्मों के लोग सदैव भारत में एक साथ टुगेदर मिलकर रहा करते थे। भारत के विभिन्न शासकों ने सदा धार्मिक सहनशीलता की नीति का अनुसरण किया। उन्होंने कभी भी अपने धर्म को प्रजा पर थोपने का प्रयास नहीं किया। लेकिन अगर देखा जाए वर्तमान में तो ये सारी चीज़ें बहुत इसमें परिवर्तन नज़र आता है कि वर्तमान में सांप्रदायिक झगड़ों का जो विकराल रूप देखने को मिल रहा है उसका मूल कारण धर्म है। यदि आज भारत प्राचीन काल भारत में प्रचलित जो भी धार्मिक सहनशीलता का नीति का अगर अनुसरण करें, प्राचीन काल से सीखना चाहिए वर्तमान को, तो शायद ये सारी सांप्रदायिकता की जो जोड़े हैं पूरी तरीके से नष्ट हो सकती है, ख़त्म हो सकती है, जो कि भारत पूरी तरीके से एक हो जाएगा। पाँचवें नंबर पे यहाँ पे लोकतंत्रीय संस्थाएं। अब लोकतंत्रीय संस्थाएं, सपोज करिए कि अगर भारत में लोकसभा राज्यसभा आ गया तो ऐसा नहीं था, वैदिक काल से ही सभा का आप लोगों ने नाम सुना होगा, समिति का नाम सुना होगा। बिल्कुल ही वर्तमान समय में जो लोकसभा राज्यसभा की तरह उस समय काम करती थी, राजा वहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता था। और भारतीय शासकों की यही परंपरा रही है कि वह प्रजा के हितों को ध्यान में रख के अपना शासन चलाते थे, न्याय करते थे। इसी तरीके से गांव में पहले आप लोग जनरली सुनते होंगे पंचायतें झग-, झगड़ा का फैसला करती थी, लोग पंचों को पंच परमेश्वर समझ के उनका फैसला मान लेते थे, केंद्रीय सरकार हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं करती थी। लेकिन वर्तमान में सारी चीज़ें बहुत अधिक हद तक चेंज हो गई है। तो कुल मिला के डेवलपमेंट को इंडिकेट किया जा रहा है। छठे नंबर पे यहाँ पे कला और वास्तुकला को लेके, तो प्राचीन काल ने कला और वास्तुकला के क्षेत्रों में आश्चर्यजनक उन्नति की थी। जैसे कि हड़प्पा वासियों को ले लीजिए, उनकी पूर्ण, ठीक है, नगर बनाने में कितना वे कुशल थे। उस काल में बने कांसे की मूर्ति हो गया, नर्तकी की मूर्ति, ठीक है, जो कांसा का बनी हुई थी, विभिन्न प्रकार के मुहरे, उनकी श्रेष्ठ कला को ये पूरी तरीके से इंडिकेट कर रहा है। इसी तरीके से हड़प्पावासी योजना पूर्ण नगर बनाने में कुशल थे। उस काल में बने, ठीक है, कई प्रकार के जो हड़प्पा काल से जो अवशेष मिले हैं, हम लोग हड़प्पा काल में इसको देखेंगे भी तो काफ़ी हमें कला और वास्तुकला के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। आपको ध्यान होगा चीनी यात्री फाह्यान आया, ठीक है, ह्वेनसांग आया, उनके द्वारा भी बहुत कुछ कला और वास्तुकला के बारे में बताने का प्रयास किया गया। अशोक द्वारा बनवाई गई तो पूछिए मत, अभिलेख, अभिलेख, बृहद अभिलेख, ठीक है, लघु अभिलेख, गुहा लेख, इन सारे चीज़ों को अगर देखें तो कला और वास्तुकला को इंडिकेट कर रहे हैं, जो वर्तमान में हमें बहुत सारी चीज़ों को सिखा भी रहे हैं।
सेवन नंबर पे यहाँ पे साहित्य के विकास को लेके है यहाँ पे, क्योंकि साहित्य का जो विकास है अगर देखा जाए तो आर्यों ने इसमें सबसे अमूल्य योगदान दिया, इसमें कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि आर्यों के द्वारा ही चार वेद जो भी लिखा गया, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, उसके बाद से यहीं तक वे नहीं रुके, आगे चल के ब्राह्मण ग्रंथ, उपनिषद, वेदांग, उपवेद, पुराण, महाकाव्य आदि को भी लिखा गया उनके द्वारा। और आगे चल के धर्मनिरपेक्ष, ठीक है, साहित्यों का भी गठन हुआ, जैसे कि मौर्य काल में कौटिल्य द्वारा लिखा गया अर्थशास्त्र, ये अपने आप में भारत का एक कोहिनूर हीरा के समान है। गुप्त काल को स्वर्ण युग बोला गया, उसके नवरत्नों के कारण कालिदास जैसे नवरत्न वहाँ पे मौजूद थे। तो क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे, साहित्य का यहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है, जो वर्तमान में एक गौरवान्वित करने वाला क्षण होता है। नेक्स्ट यहाँ पे विज्ञान का विकास, साइंस का डेवलपमेंट यहाँ पे। अब देखिए ऐसा नहीं है, देखिए अगर आदि मानव काल से अगर आप लोग देखेंगे तो बिल्कुल सिंपल वे में इसे समझने की कोशिश कीजिए कि वर्तमान में जो जो भी गैजेट्स आ गए यहाँ पे, three G four G network आ गया, अभी जस्ट देखिए पाँच दस साल पहले जाके देखेंगे तो ये सब था ही नहीं। तो इसका मतलब ये नहीं था कि उसमें विज्ञान डेवलपमेंट नहीं हुआ था। उसी तरह अगर आप पीछे अगर जाके देखेंगे आदि मानव काल के समय में, तो उस समय बड़े बड़े पत्थर के जो औजार बनाए गए, धीरे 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 मानव मस्तिष्क डेवलप किया पत्थरों के औजार में, ठीक है, एक तरीके से जो कुशल कारीगरी देखने के लिए मिली, ज़रूरत के हिसाब से उन्होंने औजार बनाए। ये क्या है, ये विज्ञान को ही तो इंडिकेट कर रहा है। और आगे चल के इसी निरंतरता को हड़प्पा काल में, ठीक है, बहुत बेहतरीन ढंग से पूरा किया गया। आगे चल के एक से एक मगध मौर्य जो साम्राज्य आए, सम्राट यहाँ पे आते गए आते गए, यहाँ पे धीरे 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 ब्रह्मगुप्त हो गया, आर्यभट्ट हो गया, जैसे साइंटिस्ट भी यहाँ पे आते गए, जिन्होंने ऑलरेडी देखा जाए तो ऑलरेडी ब्रह्मगुप्त ने न्यूटन से पहले, ध्यान रखिएगा, न्यूटन से पहले शताब्दियों पहले यह ज्ञात किया था उनके द्वारा कि सभी वस्तुएं प्रकृति के नियम के अनुसार पृथ्वी पर गिरती हैं, क्योंकि पृथ्वी की यह विशेषता है कि वह वस्तु को अपनी ओर खींचती है। और उनके द्वारा ब्रह्मगुप्त के द्वारा उसे आकर्षण का सिद्धांत बताया गया। उसी तरीके से आर्यभट्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है, ऐसा माना जाता है कि इनके द्वारा जीरो की खोज की, काफ़ी कंट्रोवर्सी इसको लेकर, जीरो को लेके। फिर भी कहने का यहाँ पे मतलब यही है कि प्राचीन काल इतिहास में विज्ञान के विकास में बहुत सारे लोगों ने अपना बहुमूल्य योगदान दिया और उसकी निरंतरता हमें आज बेहतरीन तरीके से दिखाई देती है। नेक्स्ट यहाँ पे विभिन्न धर्मों की जन्मभूमि के रूप में बहुत सारे यहाँ पे, ठीक है, कई सारे जो धर्म आए, जैसे कि अगर देखा जाए तो बौद्ध धर्म को ले लीजिए आप, ठीक है। बौद्ध धर्म भले ही नेपाल के लुम्बिनी में हुआ, लेकिन उसका प्रचार प्रसार पूरी तरीके से भारत में हुआ। बौद्ध, जैन हो गया, ठीक है। इसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पे क्रिश्चियनिटी हो गया, ठीक है, सॉरी क्रिश्चियनिटी, यहाँ पे सिख, सिख, ठीक है। ऐसे सारे धर्मों का अगर जन्मभूमि अगर देखा जाए तो बिल्कुल ये भारत में ही हुआ और भारत के साथ साथ ये अन्य देशों में भी धीरे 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 फैलते गए। और आज देख लीजिए बौद्ध धर्म को लेके दक्षिण पूर्व एशिया को ले लीजिए, उसके अलावा जो भी पूर्वी जो देश है उनको ले लीजिए, बौद्ध धर्म कितना अधिक हद तक फैल चुका है। तो ये अपने आप में एक गौरवान्वित करने वाला क्षण है। नेक्स्ट टेन नंबर यहाँ पे लोकतंत्रीय संस्थाएं। नेक्स्ट है यहाँ पे विविधता में एकता। देखिए नाम ही है यूनिटी is, ठीक है, स्ट्रेंथ जिसे बोला जाता है। बिल्कुल प्राचीन काल से ये सारी चीज़ें आ, आ ही रही है। यहाँ की जो भी भौगोलिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक तथा कला एवं संस्कृति में पूरी तरीके से विविधता पाई जाती है। उत्तर में पूरी तरीके से हिमालय से लेके अगर दक्षिण में आप कन्याकुमारी तक जाएंगे, पूर्व में असम से लेकर पश्चिम में सिंधु तक के विशाल उपमहाद्वीप तक जाएंगे तो पता चलेगा कि इसमें बहुत सारे राजवंश यहाँ पे आएंगे, बहुत सारी भाषा आएगी। कुल मिला के हर एक क्षेत्र में बहुत बड़ा जो चेंज आएगा। लेकिन फिर भी यहाँ पे उस समय कुछ शासकों के द्वारा पूरे समस्त देश पर कंट्रोल किया गया था, जिसके कारण उनको चक्रवर्ती शासक भी कहा गया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बहुत सारी विविधता होने के बाद में भी भारत में जो यूनिटी थी, ऐसा नहीं था कि अभी है, आज़ादी के बाद से है, ये सदियों पहले चली आ रही थी। नेक्स्ट यहाँ पे वर्ण व्यवस्था को लेके, वर्ण व्यवस्था काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैदिक काल में अगर देखा जाए तो शुरू हो गई थी। वैदिक काल में भारतीय समाज अगर देखा जाए तो खासकर ऋग वैदिक काल में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तक शामिल थे, लेकिन उस समय तक सिर्फ कर्म प्रधान था। लेकिन उत्तर वैदिक काल तक आते आते पूरी तरीके से इसमें चेंज आ गया और शूद्र भी अब इसमें, ठीक है, एक नया वर्ग शूद्र के रूप में इसे शामिल कर लिया गया और धीरे धीरे यह प्रथा सारे देश में फैल गई और धीरे धीरे प्राचीन काल से अनेक विदेशी जातियां भारत में भी आकर बस गई। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या कि वह गुणों के आधार पर किसी न किसी वर्ण में सम्मिलित हो गई। बाद में अनेक हिंदू मुस्लिम बन गए, ईसाई बन गए, ठीक है, पूर्व मैंने धार्मिक कन्वर्जन के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। लेकिन फिर भी इनके द्वारा अपने पुराने रीति रिवाजों को छोड़ा नहीं गया। इसीलिए, ठीक है, अलग-अलग धर्मों में देखेंगे तो कुल मिला के जो सदियों पहले उनके द्वारा जो परंपरा जो उनके द्वारा जो निभाई जा रही थी, आज भी वो चीज़ उनके द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे अलेवन नंबर पे उज्जवल भविष्य के लिए, उज्जवल भविष्य के लिए जैसे कि इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि हमारा अतीत अब इतना सारा चीज़ देखने के बाद पूरी तरीके से आपको फील हो रहा होगा कि गौरवमय इतिहास है। हमारे पूर्वजों ने अनेक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त की, वे ही हमारी शक्ति का पूरी तरीके से स्रोत हैं। परंतु इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि प्राचीन काल भारतीय समाज में अनेक त्रुटियां भी मौजूद थी। शकों और चंडालों के साथ देखा जाए तो खासकर गुप्त काल में, ठीक है, या फिर उत्तर वैदिक काल में तो बहुत ही अपमानजनक व्यवहार किया जाता था। नारी को पुरुष का, ठीक है, दासी समझा जाता था। आज भी पितृसत्तात्मक समाज की अवधारणा सबके जहन में बसा हुआ है। इसके अलावा कन्यावध, बाल विवाह, सती प्रथा, विधवा विवाह पर प्रतिबंध तथा दहेज प्रथा आदि ने स्त्रियों का जीवन दूभर बना दिया था। लोगों में बहुत सारे अंधविश्वास फैले हुए थे। अतः जो लोग भारत के उज्जवल भविष्य का निर्माण चाहते हैं उन्हें अतीत से सीख के इन बुराइयों को पूरी तरीके से द एंड करना होगा, तब जाके हमारा भारत प्यारा भारत बन पाएगा, एक बेहतरीन भारत बन पाएगा, एक नवनिर्मित नवनिर्माण भारत बन जाएगा। और ये पूरी तरीके से इसको बनाने का श्रेय, ठीक है, युवाओं पे ही छोड़ा जा रहा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज का लेक्चर हमारा यहीं कंप्लीट हो रहा है। उम्मीद है आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा होगा। इसी तरीके से हिस्ट्री को हम लोग स्टडी करने का प्रयास करेंगे। ब्रीफली जब तक देखेंगे नहीं, आप रटने की प्रक्रिया से बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो ठीक है friends, thanks for watching, please help to each other and God bless you.